शरीर में से उन विजातीय द्रव्यों को, उन विजातीय पदार्थों को हटाने का असली तरीका कौन सा है? एक मटका है, वो मटके के अंदर गंदा पानी है। अब गंदा पानी है, एक बूढ़ी माता है, वो घर में सोई हुई है और उसको उसकी बहू बोल के गई थी कि जब पानी आए तो जरा आप नलका खोल देना, लेकिन माता खड़ी नहीं हो पाती है। घर में एक छोटा सा छह सात साल का बच्चा है। वो बूढ़ी माता कहती है, बेटा वो अभी पानी का टाइम हो गया है तो वो नलका खोल दो और वो जो मटका है उसे थोड़ा सा धक्का मार लो। मटका खाली पड़ा था और आधा अंदर कचरा वाला था। तो जब भी कॉरपोरेशन का पानी आया, वो बच्चे ने थोड़ा सा नल खोल दिया, वो मटके को अंदर लगा दिया। पानी चालू है, माता जी ने बोला कि पानी चालू रहने दो। लगातार पानी गिरता रहा, गिरता रहा, गिरता रहा, एक घंटे तक जितना भी गंदा पानी था बाहर निकल गया और अच्छा पानी अंदर आ गया। वेरी सिंपल। इस शरीर में राइट आहार डालते रहो, डालते रहो, डालते रहो, डालते रहो। राइट आहार का मतलब है जो आहार से हमारे खून के अंदर 80% अल्कलीस और 20% एसिड बैलेंस हो जाए, अर्थात हमारे खून का जो पीएच है, मतलब हम कोई कुछ कोई चीज को नापना होता है तो फुट पट्टी लेते हैं, फिर मीटर लेते हैं, फिर कभी लीटर लेते हैं। ये सभी जो नापने की चीजें हैं, ऐसे ही खून को नापने की जो चीज है दैट इज कॉल्ड पीएच। ये जो पीएच है ब्लड का वो 7.2 और 7.5 के बीच में अगर हम आहार के द्वारा मेंटेन करते हैं तो लगातार हमारे शरीर में कहां भी विजातीय द्रव्य पड़े हैं वो न्यूट्रलाइज होकर शरीर के बाहर निकल जाते हैं और हम तंदुरुस्त हो जाते हैं। हमें कहां कोई रिपोर्ट, कोई एक्सरे, कोई इंजेक्शन, कोई गोली, कोई पड़िका, किसी के पास हाथ बताना, किसी को सिर झुकाना पड़ेगा नहीं।